इंडिया में 5.9 मिलियन टन लीथियम रिजर पाया गया था जम्मू एन कश्मीर में और इसके बाद इंडिया 7th largest country बन गई थी दुनिया में जहां पर आपको लीथियम देखने को मलता है लेकिन ये बात तो यहां पर फरवरी किये इसमें current development की बात करें तो जो लीथियम रिजर पाया गया था ना इसका प्लान यह कि इस साल के end तक इसका auction यहाँ पर करना है ताकि जो companies माइन्स ओपन कर सके और लीथियम को extract कर सके लेकिन यार ये बात इतनी ज़्यादे important क्यों हो जाती है यहां फर दुनिया की 50% से ज़्यादा टेसला करस कहां पर बनती है इसका answer है चाइना चाइना देखा जाए तो दुनिया का खुद 6 largest lithium reserve है लेकिन उसके बाद भी वो lithium batteries बनाने में electric cars बनाने में या तक ही electronic चीज़े बनाने में लेकिन अब जाके हमें market के अंदर assembled India made in India products देखने को मलते हैं इंडिया ओल्रेडी दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा smartphone market है और इंडिया में electronic products की demand बहुत ही ज़्यादा तेजी से बढ़ी है जैसे कि laptops की, headphones की, mobile phones की, tablets की और ये demand धीरे धीरे और increase हो रही है और जो इंडिया में जो consumption ये lithium वाली batteries का वो already काफी ज़्यादा आ रहा है और जब इंडिया में धीरे-धीरे electric two wheelers और electric four wheelers भी popular हो रहे है तो जो lithium की demand होती इंडिया में वो और भी जाद increase होती जा रही है लेकिन वहीं बात करें कि lithium के उपर इतने जाता क्यों rely करना है इसके alternatives भी मौझूद है well, alternatives भी हैं लेकिन वहाँ पर भी lithium की ज़रुवत पड़ती है जिसके solid state batteries में भी lithium की ज़रुवत पड़ेगी graphene batteries में भी lithium की ज़रुवत यहाँ पर पड़ेगी और जो दूसरी alternatives है जैसे sodium based batteries तो वहाँ पर भी अभी problem है कि वो scalable नहीं है और उनके mass scale पर manufacturing हो नहीं सकती और अभी भी काफी सारे alternatives है वो research and development phase के अंदर चल रहे हैं तो काफी लंबे समय तक हमी lithium के उपर ही rely करना पड़ेगा क्योंकि जैसे ऐसे future में demand बढ़ेगी प्रोडर्स की वैसे वैसे lithium batteries की भी requirement बढ़ते चल जागी और इंडिया के लिए इतना important यहाँ पर इसलिए भी है क्योंकि इंडिया ने past में काफी सारी चीजों के अंदर delay हो गया जैसे की हम अकसर बात करते है made in इंडिया आईफोन की है made in इंडिया smart phones की लेकिन फिर भी हमें पता है कि majority जो phones होते हैं इंडिया में वो actually assemble होते हैं बाहर से components आते हैं और वो इंडिया में जाके assembling होती है लेकिन ये चीज तो अभी शुरू हुई है आज से कुछ साल पहले तक सभी के सभी phones completely made in China होते थे लेकिन अब जाके assembling होई है लेकिन फिर भी हम जो काफी सारे core components होते हैं वो नहीं बना पाते हैं वो हमें Taiwan से काफी सारे microprocessors को import करना पड़ता है या फिर हमें अलग-अलग components को China से निकालना पड़ता है हम जो basic चीज़ें इंडिया में सिर्फ वही बना पाते हैं लेकिन अब smartphone के बाद जो अगला revolution आ रहा है न वो आ रहा है EVs के अंदर और इन electric vehicles की manufacturing में हम already की advantage ले सकते हैं और already इंडिया ने इस चीज़ का advantage लेना शुरू भी कर दिया जैसकि आप लोग को पता है कि इंडिया में जो electric vehicles मिलते हैं उनको यहाँ पर subsidy मिलती है कई state government भी subsidy देती है कई बास central government भी देती है और यहाँ पर इस चीज़ को बोला गया था fame to subsidy जिसका मतलब यह तक होई भी अगर electric vehicle अगर उसकी manufacturing अगर इंडिया किंदर हो रही है और majority जो components है वो इंडिया से ही source किये जा रहे है तो वहाँ पे उस electric vehicle के लिए government अलग से subsidy देगी जिस कारेट से electric vehicles का manufacturing सस्ती हो एक petrol गाड़ी के बराबर आपा है और लोग उसे जादा से जादा adopt कर पा है और यह वही subsidy जो Elon Musk लेना चाहते थे Tesla गाड़ी के लिए लेकिन Elon Musk इंडिया में Tesla कार को बनाना नहीं चाहते थे वह चाहते थे कि हम चाइना से पूरी की पूरी कार ले और इंडिया में बेशना शुरू कर दे और जो incentive यहाँ पे दूसरी companies को मिल रहा है जो कि इंडिया में अपने गाड़िया बना रही है वही सारे incentives भी Tesla लेना चाहती थी लेकिन इसको मना कर दिया गया और उनको कहा गया कि Tesla गाड़ियों को अगर वह सारे benefits चाहिए तो उन्हें इंडिया में अपनी कार को बनाना पड़ेगा और इसलिए Tesla कार आपको अभी तक देखने को नहीं मिल पाए इंडिया में लेकिन इसके comparison में जो दूसरे electric vehicle निथियम बेस्ट बैटरी और गवर्मेट में इसलिए हाप इनकम्स को सबसीडिय दी ती क्योंकि आप कोई भी electric vehicle होगे ना उसकी लगब 40-50% जो कीमत रहती उसकी बैटरी खा जाती है क्योंकि जो बैटरी के sales होते वो इंडिया में नहीं बनते ये companies China ये Korea से battery sales को import करते और इंडिया में उनको आपस में जोड के battery pack को यह पर बनाती है और इसी चीज़ को पमरवोट करने के लिए वो लग सबसीडिय लाए दे कि जित्ती बड़ी battery लगाओ के उत्ती जाद आपको यह पर सबसीडिय देखने को मिलेगी इसी कारण से market के अंदरिक revolution आपाई electric vehicles का लेकिन बात यह यह कि जो fame to subsidy है ना 2024 में expire होने वाली है और 2024 एक last deadline मिली हुई है इन companies को कि कही न कई से जो companies है इंडिया में अपनी batteries बनाना शुरू करते तो आखिर इंडिया में state के चल रही है lithium वाली batteries थी तो सबसे पहले बात करना जाओंगा कुछ बड़ी उसके बार में जैसकी बात करें Reliance Industries है मोकेशंबानी की वो तो आज यह समय में अपनी खुद की गीगा फेक्टरी है पर बना रहे है जी हाँ दोस्तों उनकी गीगा फेक्टरी आने वाले समय बनने वाली है और जिस तरीके से जी हो रिलाइंस यहाँ पर ग्रो कर रहे है तो वो भी इलेक्टरी वेहिकल वाले मार्केट को छोड़ना नहीं चाते है अपने चारजिंग स्टेशन और बैटरी के कारण इस मार्केट के अंदर वो कूदना चाते है क्यार उनकी गीगा फैक्टरी थो भी बन रही है लेकिन क्या आप लोग को मालूमी कि इंडिया के पहले लीथियम आयन मैनुफेक्टरिंग प्लैट का इनॉग्रेशन आलरेड़ी पिछले साल आंदर प्रदेश में हो चुका है इसके साथ ही इंडिया की पहली made in इंडिया लीथियम बैटरी सेल भी कमपनी हापे निकाल चुकी है और वो है लॉग 9 लॉग 9 अलरेडी प्रेड्यूस कर रही है ये लीथियम बैटरी सेल को जिसका यूज किया जाया का इलेक्टरिक 2 विलर और अलेक्रिक 3 विलर जिसके बाद से market में जो electric vehicles होते है उनकी कीमते भी कम होंगे plus वो market में उनकी availability भी जञादा भड़ी हो अब market में और भी जादा option है जो electric vehicle का revolution है यो already two wheeler में हम देखना शुरू भी कर चुके जिस तरीके से petrol 2 wheeler की sales decline जा रही है और electric 2 wheelers market में तेजी से rise up कर रहे है वो दिखके लग रहा है कि जो पहले जो revolution already शुरू हो चुका है वो तो आपको two wheeler में देखने को मिलेगा लेकिन four wheeler में आपको थोड़ा सा time देखने को मिल सकता है क्योंकि वहाँ कहानी बिलकुल 5G जैसी है क्योंकि जैसी कि आपको पता है कि काफी सालों से 5G phone market में है लेकिन उनके लिए 5G network तो अभी आया है सेम कहानी car होंके साथ भी होगी cars बहुत सारी market में होगी लेकिन इनके लिए जो charging infrastructure आएगा न वो आने में अभी छाए थोड़ा सा time हमें लग जाएगा लेकिन बदले में जो made in India battery cells होंगे न इसका benefit है रहेगा कि cars की कीमेत वे कम हो बाएंगी लोग इन्हें आसन तरीके support कर पाएंगे प्लस जो already existing car जिस price point मिलती उनके अंदर आपको और जादा long range देखने को लेगी यानि कि कम price के अंदर एक long range वाला product यी चीज़ यहाँ पर possible हो से और इसका advantage यहाँ पर जो electronic industry होती है जैसे कि laptop, mobile phone, tablets हो गए इनकी manufacturing पर भी कहिना कहीं पड़ेगा और बात करें जो इंडिया में जो lithium resources को लेके जो mining हो रही है उस पर भी बात कर लेते जिसके बार में पता चला है कि top 3 companies जो mine कर सकती lithium को इंडिया में जिसमें से एक होगी national aluminium company Nelco फिर होगी mineral exploration corporation और हिंदुस्तन copper limited इसके साथी iron ore miner NMDC ने भी कोई partnership कर रही Australian company के साथ lithium को export और mine बगरा करने के लिए लेकिन हमेशे electric vehicle के साथ हमेशे एक चीज़ जुड़ती है वो है pollution की यहाँ पर सबसे पहले तो charging वाली बात करने चाओगा इंडिया देखा जा तो इस समय थर्ट largest country renewable sources of energy में solar, wind, power का use किया जाता और यहाँ पर 40% जो energy produce की जाती है वो की जाती है renewable sources के साथ जो कि आने वाले समय में और जादे increase होगी और जैसे ऐसे coal के उपर dependency कम होगी वैसे वैसे हम energy को और जादा production कर पाएंगे तो यह एक advantage इसके साथ इसके साथ ही जो लोग electric गाड़ी यहाँ पर use कर रहे वो अपने घर के उपर solar panels भी लगा सकते है जिस कारण से वो अपने गाड़ी को अगर यहाँ पर charge करेंगे तो वो totally यहाँ पर clean होगी लेकिन इसके बाद एक और problem आती वो आती mining से जो natural resources खराब होगा और जो pollution create होगा उसका क्या ये एक ऐसी चीज़े जिसकी उपर अभी और काम करने की जुरुरत है कि nature को कम से कम destroy करना पड़े और बदले में जो lithium होता है वो भी हम निकाल सके इसके साथ एक और ऐसी चीज़े जो इंडिया में अभी होना बाकी वो होगी lithium batteries को dispose करना और उनको recycle करना यह आप लोग मालूम है कि globally 95% batteries जो रहती है ना landfill sites के अंदर dump की जाती है और उसमें से 5% batteries होती है जो recycle या reuse की जाती है और इंडिया में अभी भी proper disposable reuse और recycle की facility की easily available नहीं है तो यहाँ पर भी थोड़ा काम करने की जुरुत है कि lithium batteries तो है लेकिन battery बाक खराब हो जाती है तो उसको dispose और उसको recycle करके और इसको advance किया जा सकता है तो यह भी एक ऐसी चीज़े जहाँ पर आने वाले समय में और भी जादा काम करने की जुरुत है लेकिन इंडिया में lithium यानि की white gold का होना एक बहुत बड़ी बात हो सकती है बाकि आप लोगों से भी एक request है आप साथ और नेक्स फंट के अंदर गुद बाए